तो एक बहुत ही अमेजिंग मैंने बिजनेस की स्टडी पढ़ी थी मैड ओवर मार्केटिंग के पेज पे, La Redoute करके एक कंपनी है, furniture की कंपनी है फ्रांस की, और वो online furniture बेचती है। तो उसके क्या फिजिकल उसके शोरूम्स नहीं है। दिक्कत क्या होती क्योंकि कस्टमर ने वो furniture फिजिकली टच नहीं किया, देखा नहीं है, तो बहुत सारे सेल्स रिटर्न आते थे। सत्ताईस परसेंट तक इनका सामान सेल्स रिटर्न में आता था, तो भाई जाहिर से लॉस बहुत होता था कंपनी को, तो क्या किया जाए। तो वहाँ की एक लोकल चेन है, Ibis करके एक होटल चेन है, उसके 240 होटल्स इन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट में पूरे के पूरे फर्निश किए। यानी वहाँ पे जो चेयर्स हैं, टेबल्स हैं, बेड्स हैं, एवरीथिंग इन्होंने फ्री में पूरे के पूरे अपने वहाँ लगा दिए। और वहाँ पे जितने भी ये चेयर टेबल लगाए थे सब में क्यूआर कोड था और प्राइस टैग था। यानी कस्टमर जो भी उस होटल में आएगा वो देखेगा, फिजिकल देख लेगा, यार अच्छा ये ऐसा टेबल है, इतने भाव का है, और वहाँ से चाहे तो वो ऑनलाइन खुद ऑर्डर कर दे। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि इनकी सेल्स बढ़ गई, इनको नए कस्टमर्स मिल गए और इनको कोई भी नया शोरूम बनाना ही नहीं पड़ा, क्योंकि ये सारे के सारे जो 240 होटल थे ये ऑटोमेटिकली इनके शोरूम बढ़ गए, बन गए। सेल्स रिटर्न बहुत कम हो गए। कितना अमेजिंग इन्होंने क्रिएटिव कंसेप्ट लगाया। और मतलब सुबह से जब से मैंने स्टोरी पढ़ी है मेरे दिमाग में आ रहा है कि मैं अपने धंधे में ये कैसे ये चीज़ कर सकता हूँ।